नमस्कार आप देख रहे हैं 4 पीम मैं हूँ आपके साथ सिम्रन दिन भर की बड़ी खबरों के बुलेटिन में आज बात होगी दिल्ली विधान सब चुनाफ के लिए आप ने ज़ौरी की 11 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट संजराउत ने कहा कि बनेगा महाविकास अखाडी की ही सरकार पूर्मुखे मंत्री ने कर दिया बड़ा दावा महराज भार्खन में जीत रहा है हमारा गड़बंधन बीपील कार्ट को लेकर के डीके शिफकुमार ने किया बड़ा एलान इन सभी खबरों पे ज़र्जा करने से पहले एक नजर आज की प्रमुख सुर्खियों पर दिल्ली विधांसबर चुनाफ के लिए आपने जारे की उमीदवारों की पहली लिस्ट छे दल बदलू हारे हुए नेताओं को भी दिया टिकेट नाना पठोले के सियम बनने की बाद पर संजय राउत ने कसा तंज कहा राहूल गांधी और मलिकारजुन खरगे करदे सियम फेस घोशित महाविकास अघारे की सरकार बनने का हिया दावा यूप यूप चुनाफ को लेकर के सियासत तेज सपाने की चार सीटों पर फिर से चुनाफ कराने की मांग कहा मुस्लिमों को बोड डालने से रोका गया एक्जिट पोल के नतीजों पर उदफ छाकरे गुट ने बोला हमला कहा ये अब सिर्फ मनोरंजन का साधन है उदफ शाकरे गुट का बड़ा दावा कहा ज्यादा मतदान का अर्थ है कि इस पार वर्तमान सरकार के काम से खुश नहीं है जनता शिफ सेना युबिटी के सांसर संजराउट ने एक्जिट पोल पर अपनी प्रतिकरिया देते हुए कहा कि लोगतंतर में जो मतदान होता है वो गुप्त होता है मतदान की बात आए एक्जिट पोल को लेकर अप चर्चायन जारी है इस फीशिफ से ना युबिटी के सांसर संजराउट एक्जिट पोल पर अपनी प्रतिकरिया देते हुए कहा कि लोगतंतर में जो मतदान होता है वो गुप्त होता है लोग अपनी बात हमेशा खुल कर नहीं करते हैं महाराश्ट में इस पार यही हुआ है, हरियाना में exit pole के अनुसार कॉंग्रेस जीत रही थी, आप ने देखा कि क्या हुआ संजे राउट ने कहा कि लोगसभा में एक्जिट पोल के अनुसार पीये मोदिक की सरकार को 400 पार सीटे मिन रही थी लेकिन क्या हुआ देश तारीख को 10 से 11 बजे तक पूरा फैसला आ जाएगा कॉंगर्स रावत के और उत्र प्रदेश चुनाः परिजनाव के लेकर दावा करते हुए कहा कि महाराश्ट और ज्थार्धन में हमारा गडवन्धन जीत रहा है महराष्ट चारकन विधानसभव चुनाव और उत्रप्रदेश उत्राखन विधानसभव चुनाव के लिए मत्दान हो चुके हैं वोटिंग पूरी होने के बाद अब हर किसी को नतीजों का इंतिसार है लेकिन नतीजों से पहले अपनी अपनी जीत के दावे भी खुब किये जा रहे हैं उप्टराखन के पूर मुख्यों अंपरी और कॉंगरिस निता हरी श्रावत ने महराष्ट जारखन के और उत्राखन उत्रकदेश चुनाव परिणाम को लेकर दावा करते हुए कहा कि महराष्ट और जारखन में हमारा गडबंधन जीत रहा है बहुत अच्छे बहुमत के साथ गडबंधन सरकार बनाएगा लोग परिवर्तन चाहते हैं लोग चाहते हैं महंगाई कुशासंद रष्टाचार से तंग है और उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी जीत होगी और ये नतीजे भारत बा लोगतंत्र के हित में होगे केंद्र ने बीपील परिवारों के लिए कुछ मानक इस्थापित किया और उनकी सरकार उसी के आधार पर काम कर रही है अगर गलती से पात्र परिवारों के बीपील कार रद्ध हो गये है तो उसे फिर से जारी किया जाएगा करनाटा के उक मुखेवन पर जीके शिफकुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि राजे सरकार गलत तरीके से रद्ध किये गए बीपील कार्ड फिर से जारी करेगे शिफकुमार ने लोगों को आशवासन देते हुए कहा कि जिन्ता की कोई बात नहीं है और उन्होंने बताया कि केंट्र ने बीपील परिवारों के लिए कुछ माना की स्थापित किये हैं उनकी सरकार उसी के आधार पर काम कर रहे है अगर गलती से पात्र परिवारों की बीपील कार्ड रद हो गये तो उसे फिर से जारी किया जाएगा उन्होंने कहा कि कुछ छेत्रों में इसको लेकर विरोध है और हम इसका समाधान करेंगे आयोग के अभ्यार्थियों को हटाने की समीश्या जारी है शिफकुमार ने जब पूशा गया कि BPL लड़ाई रद करने के दुरान भौतिग सत्यापन क्यों नहीं किया गया तब उन्होंने कहा कि दुर्तियों को सुधारने के लिए सुधारात्मक का उपाय लाओ के जाएंगे आगे उन्होंने कहा कि मुख्य मंतरी में संबंधित मंतरी को निर्देश दिया है आमादी पार्ची ने दिल्ली विधानसवा चुनाफ के लिए उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है पार्ची के पहली सुची में ग्यार उम्मीदवारों का नाम है महाराश रुहारखन के विधानसबा चुनाफ के लिए मतदान संपन हो गए हैं और अब नसीजों के इतिसार है इसी के साथ आपको बता देगी है अगामे विधानसबा चुनाफ को लेकर पार्टियों ने अपनी कमर कस्ती है इसी बीच वामादी पार्टियों ने दिल्ली विधानसबा चुनाफ के लिए उमीदवारो के पहली लिस्ट जारी कर दी है इसको लेकर के राजनीतिक पार्टियों ने दाविधारी जो है वो शुरू हो गई है महाराज में मतदान का फाइनल आफ़रा सामने आने के बाद शित्तेना यूबिची ने दावा किया है कि महाविकास अगारी की तरकार पनेगी उद्दव शाकर गुट के नेता आनंद दूबे ने बयान जारी कर कहा कि जब भी किसी चुनाफ में मतदान प्रतिशत बदलता है तो जनता बदलाब चाहती है समाचार एजिंसी के मताबिक आनंद दूबे ने कहा कि मतदान कल ही संपन हो गया देराज जो कोटा प्रतिशत आया है 65.11 प्रतिशत मतदान हुआ है 2019 के चुनाफ से करीब 4 प्रतिशत ज्यादा है अमूमन राज्जी में देखा गया है कि जिस चुनाफ में ज्यादा मतदान होते हैं उसमें परिवर्तन होता है और लोग बदलाब चाहते हैं महराज फिदान सब चुनाफ के लिए एक्जिट पोल के ज्यादतत नतीजों में MPA को जटका लगा है और अब इस एक्जिट पोल के आखड़ों को उद्दव गुट ने मनुरंजन का साधम बताया है लेकिन बीजेपी ने सरकार बना ले इसलिए एक्जिट पोल सिर्व मनुरंजन के लिए हैं तेश नमंबर को MPA बड़ा उलट फेर करेगी नाना पटोले के CM बनने की बात पर संजय राउत ने तंजी कसा राउत ने कहा कि पहले राहूल गांधी और मलिक आरजुन खरगे को चाहिए कि नाना पटोले को CM फेस जो है वो घोशित करें राउत ने महराश में महाविका सखाड़ी की सरकार बनाने का दावा किया है महराश में एक्जिट पोल और सरकार गठन को लेकर उदव शाकर गुट ने बड़ा ऐलान किया है शिफसेना यूबिटी के प्रवक्ता संजर राउत ने तावा किया है कि सरकार महाविका सखाड़ी की बनेगी और उन्होंने कहा कि गड़बंधन को कम से कम 160 सीटे आ रही है राउत ने एक्जिट पोल पर भी सवाल उचा है नाना पटोले के सीएम बनने के बयान पर भी राउत ने तंजे कसा सांसत पपु यादफ ने जान से मारने की धंकी कर प्रतिकरिया देते हुए कहा कि सरकार इस मामले पर कुछ नहीं कर रही है महा सच्चिव और कुछ अधिकारी थे जिन्होंने मुझे रोखने की कोशिश की मेरे पास उनके आडियो टेप हैं कुछ अधिकारी इसपताल घोटाले के मामले में शामिल थे जिसे मैं संसत न उठाओंगा कुछ अधिकारी मुझे सच बोलने से रोखना चाहते हैं कुछ और लोग हैं चो मेरी आवाज उठाने पर मुझे मारना चाहते हैं मैंने सारी रिपोर्ट दे दी है लेकिन सरकार धंखी के मामले पर कुछ नहीं कर रही है इस बोजन विलहार वस इतना ही आप देखते रहे हैं 4 पीम धन्यवाद स्टर्स्डस्ना चाहती माटाँ 2 रेवार बासल प्रस्तू से ठेखते हैं कि को शुइ्ट हैं इस झालπάरो एफ भ्हां भ्हां प्रत कर ह्हां अरूपा चाहते हैां कर रहाबजाश्स को कि हनल सर देखते हैं झाल, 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 झाल